हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज के डेट में Canada Russia के सामने कुछ इस तरीके से ही घुटने टेक के खड़ा है। ना कि सिर्फ Canada बल्कि यूएस, यूके, यूरोपियन यूनियन में आने वाले ऑलमोस्ट सभी देश आज भी Russia के साथ बढ़ चढ़कर बिजनेस कर रहे हैं। रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ Canada ने Airbus को ये Permission दे दिया है कि वो Russian titanium का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वही सारे देश हैं जिन लोगों ने Russia के ऊपर बढ़ चढ़कर सैंक्शंस लगाए। आप ये जान के चौंक जाएं कि Russia के ऊपर आज के डेट में सोलह हजार से भी अधिक सैंक्शंस हैं। और ये सब न्यूज एज एन इंडियन हमारे लिए जानना इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर कल को भारत किसी भी सैंक्शन कंट्री के साथ बिजनेस करता है और उस वक्त कोई अगर हमसे पूछता है कि हम बिजनेस क्यों कर रहे हैं, तो ये सब हमारे पास एग्जाम्पल रहेंगे अपने डिफेंड में। इस वीडियो में हम इस मामले के बारे में जानेंगे कि क्या है ये पूरा मामला, मगर आगे बढ़ूं उससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। नॉर्मली अगर कोई भी सैंक्शन का मतलब बहुत ही आसान शब्दों में समझता है तो वो ये होता है कि अगर यूएस या Canada Russia के ऊपर सैंक्शन लगाते हैं तो कंप्लीट तरीके से उनके साथ किसी भी फॉर्म का बिजनेस नहीं किया जा सकता या नहीं करना चाहिए। लेकिन वहीं पे हम देख सकते हैं जब Airbus को ये लगा कि उसे Russian titanium का इस्तेमाल करना चाहिए तो तुरंत Canada अपने नियम को चेंज कर देता है। साथ में Canada वही देश है जब Russia ने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया था तो सबसे पहले लाइन में खड़ा था Russia के ऊपर सैंक्शन लगाने के लिए। उसके बाद अगर हम जानना चाहें कि आखिर में Airbus Russian titanium का इस्तेमाल क्यों करना चाहते हैं, तो उसके पीछे का वजह है कि Russia के पास दुनिया का सबसे बड़ा प्रोसेस titanium manufacturing कंपनी है, और अगर Russia के पास दुनिया का सबसे बड़ा प्रोसेस titanium manufacturing कंपनी है तो इसका मतलब हम ये भी समझ सकते हैं कि इनके titanium का जो क्वालिटी होगा वो काफी बेहतरीन होगा। अगर बेहतरीन नहीं होता तो शायद Airbus Russia से बिजनेस नहीं करता और कभी भी Canada अपने सैंक्शन में किसी भी तरीके का डिस्काउंट नहीं देता। उसके बाद एक चीज और होता है, जो भी एयरलाइंस या एविएशन इंडस्ट्री से हैं उनको मालूम है कि एविएशन इंडस्ट्री काफी रिस्की बिजनेस होता है, जहां पे मेंटेनेंस अगर टाइम पे या ढंग से ना किया जाए तो पॉसिबिलिटी काफी हाई होता है क्रैश हो जाने का। तो अगर Airbus Russian titanium का इस्तेमाल बहुत सालों से करता हुआ आ रहा तो वो किसी भी तरीके से अपने क्वालिटी या जो भी इंपोर्ट करता था Russia से उसमें वो कॉम्प्रोमाइज नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसे इन अ वे हर वक्त ये डाउट लगा रहेगा कि अगर वो किसी दूसरे देश से अगर titanium इंपोर्ट कर रहा तो मे बी उसका क्वालिटी उतना अच्छा ना हो जितना अच्छा उसे Russia दिया करता था। तो यहाँ से भी हमें एक चीज मालूम पड़ता है कि rules are subjected to change. अब अगर बहरूपिया सिर्फ Canada या यूएस रहे तो हम बात भी कर सकते हैं, लेकिन पूरा का पूरा जो यूरोपियन यूनियन है ये पूरा बहरूपिया या मतलबी हम कह सकते हैं। जब Russia और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू होता है तो यूरोपियन यूनियन ने सैंक्शन तो लगाया Russia के ऊपर, लेकिन उस कंपनी को छोड़ दिया जो कंपनी बेस्ट क्वालिटी का प्रोसेस titanium प्रोड्यूस करता है, यानी कि रशियन कंपनी। अब जैसा कि मैंने बताया कि एविएशन इंडस्ट्री काफी रिस्की और काफी हाई मेंटेनेंस इंडस्ट्री होता है। रिसेंटली हमारे पास कुछ एग्जाम्पल्स या कह ले न्यूज में आया जहां पे बोइंग के अलग-अलग एयरक्राफ्ट में बहुत सारे टेक्निकल दिक्कतों का सामना करना पड़ा, जिसके कारण वे Airbus को ये समझ में आना शुरू हो गया कि अगर किसी भी तरीके से उनके मेंटेनेंस में अगर कोई कमी रह जाता है तो इससे जो कंपनी है उसका रेपुटेशन काफ़ी ख़राब होता है। और इन अ वे अगर आप जिस कंपनी को बिलोंग करते हैं, अगर वो कंपनी अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाता है तो जो आपके राइवल कंपनी होते हैं चांसेस काफ़ी हाई होता है कि वो आपके बारे में नेगेटिव मार्केटिंग करवाए और कोशिश करे कि आपको मार्केट से वो बाहर निकाल दे। वहीं अगर बात किया जाए दिसंबर 2022 का, तो Airbus के द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया था ऑफिशियली कि वो किसी भी तरीके से Russian titanium का इस्तेमाल नहीं करेंगे। Russia और यूक्रेन के बीच में जंग शुरू हो जाता है फरवरी 2022 से। लेकिन क्या होता है कि जब आपके देश के पास काफी अच्छा एक्सपर्टीज हो किसी भी चीज के प्रोडक्शन में और खास करके titanium जैसा मेटल के प्रोडक्शन में, titanium का इस्तेमाल aerospace इंडस्ट्री हो गया, डिफेंस हो गया, शिपिंग हो गया, इन सब जगहों पे इसका इस्तेमाल बढ़ चढ़कर होता है। तो इससे एज एन इंडियन हमें एक चीज तो समझ में आता है कि अगर भारत भी कुछ यूनिक चीजों में रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे इन्वेस्ट करेगा और इन अ वे अगर हम अधिक से अधिक देशों को अपने अपने प्रोडक्ट के ऊपर अगर हम डिपेंडेंट बनाते हैं तो कहीं ना कहीं जो हमारा मार्केट में मोनोपोली रहेगा वो कुछ इस तरीके से रहेगा जिस तरीके से आज की डेट में हम देख सकते हैं Russia या चाइना का। एक बात का ध्यान रखा जाए कि जब भी हम जियोपॉलिटिकल न्यूज़ पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो हमें काफी न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से रह के सोचना पड़ेगा और पढ़ना पड़ेगा। अगर Russia का titanium इतना बेहतरीन नहीं होता तो कहीं से कोई चांसेस नहीं बनता कि Canada किसी भी तरीके से Airbus को ये Permission देता कि आप Russian titanium का इस्तेमाल करें। वहीं अगर बात किया जाए तो Airbus का जो राइवल कंपनी है वो है boeing। ये लोग भी आज तक Russian titanium का इस्तेमाल करते हुए आ रहे हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्ट फॉर्म में। कितनी बार क्या होता है कि कोई कंपनी दूसरे कंपनी के साथ डायरेक्टली बिजनेस नहीं करता है, लेकिन वो किसी भी तरीके से एक दूसरा रास्ता ढूंढता है जिससे कि वो थर्ड पार्टी से परचेस करता है। वहीं अगर हम बात करें तो रिसेंटली बहुत सारे ऐसे स्टेटमेंट्स दिए गए हैं इमैनुअल मैक्रों के द्वारा जो डायरेक्टली Russia के अगेंस्ट थे। लेकिन वहीं अगर हम दूसरी तरफ देखें तो एक बहुत ही बड़ी कंपनी है फ्रांस की सेफ्रान ग्रुप, वो भी आज तक Russian titanium का इस्तेमाल कर रहे हैं। वहीं अगर हम दूसरी तरफ बात करें तो ब्रिटिश का रॉल्स रॉय जो कंपनी है ये भी Russian titanium का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि अगर ये सारे देश और इतने कॉम्प्लिकेटेड बिजनेस में अगर Russian titanium का इस्तेमाल हो रहा तो हम इस चीज से समझ सकते हैं कि Russian titanium का जो मार्केट में जो एक डिमांड है वो काफी ह्यूज डिमांड है और इनके प्रोडक्ट भी काफी अच्छे होते हैं। अगर अच्छे नहीं होते तो ये सारे देश आज भी Russia के साथ बिजनेस नहीं कर रहे होते। अगर आप बहुत ही ध्यान से russia ukraine war को समझते हैं तो आपको मालूम पड़ेगा कि इन सब में जो सबसे बड़ा लूजर निकल के आया है वो निकल के आया है यूक्रेन। उसके पीछे का वजह है कि यूक्रेन को ऑलमोस्ट सभी European countries, UK, Canada, US weapons तो दे रहे हैं, लेकिन साथ में Russia के साथ बिजनेस भी कर रहे हैं बढ़ चढ़कर। अगर Russia के पास पैसा नहीं होता तो वो लगभग ढाई सालों से वॉर एफोर्ड नहीं कर पाता और इस वॉर के कारण यूक्रेन को कम से कम 30 साल का वक्त उसे लगेगा रिकवर करने के लिए। हार्डली उनके पास कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बचा होगा, चाहे वो हॉस्पिटल के फॉर्म में हो गया, चाहे वो स्कूल के फॉर्म में हो गया, चाहे वो यूनिवर्सिटी के फॉर्म में हो गया। तो इससे भी हमें एक चीज तो समझ में आता है कि अगर हमारा फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट ना हो तो उस देश का मोर और लेस वही हाल होगा जो आज की डेट में यूक्रेन का हो रखा है। चाइना दुनिया का largest producer and exporter of titanium है, जिसका इस्तेमाल aerospace में या डिफेंस में जेट इंजन्स में, मिसाइल्स में, एयरक्राफ्ट में, हर जगह इसके इस्तेमाल होते हैं। तो कहने का मतलब है यहाँ से भी हम एक चीज समझ सकते हैं कि क्यों चाइना और रशिया बढ़ चढ़कर यूएस को आंखें दिखाता है और यूएस इन सभी के सामने बहुत ही डिफेंसिव अप्रोच रखता है, क्योंकि आप रशिया से एक हद के बाद दुश्मनी नहीं मोड़ सकते हैं जब आपको ये मालूम पड़ता है कि आपके देश का जो कंपनी है बोइंग वो 40% Russian titanium का इस्तेमाल करता है और वहीं अगर बात किया जाए Airbus का तो वो लगभग 60% Russian titanium का इस्तेमाल करता है। अब दिमाग में एक सवाल आ सकता है कि आखिर में titanium का इस्तेमाल इतना क्यों होता है? तो titanium काफी स्ट्रॉन्ग मेटल होता है जो कि हम कह सकते हैं कि स्टील से भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, लेकिन साथ में वो लगभग कुछ 45% उसका वेट भी कम होता है और साथ में काफी हाई टेम्परेचर को वो रेजिस्ट कर सकता है। तो कहने का मतलब है कि जब भी किसी फाइटर प्लेन से मिसाइल्स वगैरह दागे जाते हैं तो उसका टेम्परेचर काफी बढ़ जाता है, या कोई भी चीज जब उतने हाई स्पीड में चलता है या उड़ता है तो उसका टेम्परेचर काफी बढ़ जाता है। तो ये titanium काफी एक परफेक्ट मेटल है इन सब इंडस्ट्री में। सो इन अ वे अगर हम समझना चाहें तो कोई भी देश, चाहे वो भारत ही क्यों ना हो, जितना ज्यादा हम सेल्फ डिपेंडेंट रहेंगे और जितना अधिक से अधिक हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे खर्च करेंगे, हमारा फॉरेन पॉलिसी उतना ही इंडिपेंडेंट होगा और दुनिया कुछ इसी तरीके से हमारे सामने भी झुकेंगे या हमें आंखें नहीं दिखाएंगे, जिस तरीके से आज रशिया के केस में हम देख सकते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.